हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Job University में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रकाश, असिस्टेंट मैनेजर एआई। इस वीडियो में हम देखेंगे FCI यानी कि Food Corporation of India के एक ASSISTANT GRADE 3 की SALARY SLIP और जानेंगे कि सिलेक्शन के बाद आपकी इन हैंड सैलरी कितनी बनेगी, सैलरी के अलावा और क्या-क्या BENEFITS हैं जो आपको FCI में मिलते हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे कि सिलेक्शन के बाद आपकी पोस्टिंग कहाँ हो सकती है, ड्यूटी की TIMING क्या रहती है, वर्क प्रेशर कितना रहता है एंड PROMOTIONS के क्या स्कोप है। इन सारी चीजों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को Subscribe कर लेना एंड बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर देना ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको टाइमली मिले। दोस्तों, ये Food Corporation of India यानी कि FCI के ASSISTANT GRADE 3 की SALARY SLIP है। FCI की रिक्रूटमेंट 2019 में हुई थी और फाइनल ज्वाइनिंग वगैरह 2020 में कंप्लीट हो गई थी। तो ये अक्टूबर 2020 की SALARY SLIP है, यानी कि ये फर्स्ट मंथ की SALARY SLIP है। ASSISTANT GRADE 3 के पोस्ट में बेसिक पे 28,200 मिलती है और इन्होंने डिपो कैडर में ज्वाइन किया है। बेसिक पे मिला है 28,200, डीए 18.4% उस समय था तो 18.4% के अकॉर्डिंग डीए बना है 5,189। इनकी पोस्टिंग वाई कैटेगरी सिटी में थी तो 16% एचआरए उस टाइम मिलता था तो एचआरए बना है 4,512। इसके अलावा यहाँ आप देख सकते हो वॉशिंग अलाउंस मिला है five hundred sixty four rupees, then professional development allowance मिला है five hundred sixty four rupees, house keep allowance मिला है two thousand eight hundred twenty rupees, entertainment allowance मिला है one thousand six hundred ninety two rupees, then domestic assistance के लिए अलाउंस मिला है one thousand four hundred ten, lunch allowance मिला है one thousand four hundred ten and electricity allowance मिला है फाइव हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़। ये जो टोटल अलाउंसेज मिलते हैं ये टोटल 32% आपको मिलेंगे। तो यहाँ आप कैलकुलेट कर सकते हो टोटल 32% बनेगा बेसिक का, तो 9024 आपको ये एक्स्ट्रा अलाउंसेज यहाँ पे मिले हुए हैं। तो टोटल ग्रॉस सैलरी बनी है forty six thousand nine hundred twenty five rupees. अब देखते हैं क्या क्या डिडक्शंस होते हैं। प्रोफेशनल टैक्स डिडक्ट हुआ है two hundred rupees, employ funded security scheme में सेवेंटी रुपीज़ डिडक्ट हुआ है, देन फंड रिकवरी कुछ हुआ है thirty rupees, medical health scheme deduction है sixty rupees, pension admin fee hundred rupees, CPF का डिडक्शन हुआ है four thousand seven rupees and pension के लिए डिडक्शन हुआ है सिक्स हंड्रेड सिक्सटी एट रुपीज़। तो यहाँ टोटल डिडक्शन हुआ है five thousand one hundred thirty five rupees, यानी कि इनकी टोटल इन हैंड सैलरी बनी है forty one thousand seven hundred ninety rupees. अब बात करते हैं कि अगर आपकी पोस्टिंग किसी एक्स क्लास सिटी में होती है 2022 में, तो 2022 के अकॉर्डिंग, अभी के अकॉर्डिंग आपकी इन हैंड सैलरी क्या बनेगी। तो बेसिक पे मिलेगा 28,200। देखिए यहाँ पे जो डीए चलता है ये एक्चुअली इंडस्ट्रियल डीए रहता है, इंडस्ट्रियल डियरनेस अलाउंस रहता है जो कि सारे पीएसयूज में मिलता है। तो डीए अभी आईडीए 29.6% चल रहा है, तो इसलिए डीए अमाउंट मिलेगा 8,347। एचआरए सिटी वाइज वेरी करता है, 27%, 18% या 9% हो सकता है। तो एक्स क्लास सिटी की हम यहाँ बात करें तो एक्स क्लास सिटी में 27% एचआरए मिलेगा, तो वो बनेगा सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फोर्टीन रुपीज़। इसके अलावा टोटल 32% अलाउंसेज मिलते हैं, तो 32% ऑफ 28,200 बनेगा नाइन थाउजेंड ट्वेंटी फोर रुपीज़। तो टोटल ग्रॉस सैलरी बनेगी 53,185 रुपीज़। अगर बात करें डिडक्शंस की तो पेंशन का डिडक्शन होगा, पीएफ का डिडक्शन होगा, इनकम टैक्स का डिडक्शन होगा एंड इसके अलावा कुछ नॉमिनल स्कीम्स वगैरह, हेल्थ स्कीम वगैरह जो होते हैं उसमें कुछ डिडक्शन होता है। तो टोटल डिडक्शंस लगभग सिक्स टू एट थाउजेंड होगा। अगर आपकी पोस्टिंग किसी फूड स्टोरेज डिपो में होती है तो वहां आपको ओवर टाइम अलाउंस भी मिलेगा। तो over time allowance normally six thousand to ten thousand बनता है, बहुत लोगों का फिफ्टीन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड भी बनता है।
यानी एफसीआई में ASSISTANT GRADE 3 के पोस्ट में सिलेक्शन के बाद आपकी मंथली इन हैंड सैलरी 55,000 के अप्रॉक्स बनेगी। अगर बात करें BENEFITS की तो एफसीआई में क्वार्टर की फैसिलिटी रहती है, तो मोस्टली क्वार्टर्स अवेलेबल रहते हैं तो आपको मिल जाएंगे। मेडिकल फैसिलिटी यहाँ की वन ऑफ द बेस्ट है। यहाँ पे बहुत सारे जो टॉप के हॉस्पिटल्स हैं उनके साथ डायरेक्टली वो एम्पैनल्ड है एफसीआई के साथ। तो अगर आपको कुछ भी मेडिकल इशू वगैरह होता है आपको या फिर आपके डिपेंडेंट फैमिली मेंबर्स को, तो आप डायरेक्टली हॉस्पिटल चले जाओ, वहां आपको अपनी जेब से एक रुपया भी पे नहीं करना है। डायरेक्टली जो भी आपका बिल होता है वो एफसीआई पे करती है डायरेक्टली हॉस्पिटल को। देखिए बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस में ऐसा होता है ना कि पहले आपको हॉस्पिटल वगैरह आप जाते हो तो पहले आपको खुद से पे करना होता है, उसके जो बिल्स वगैरह रहते हैं वो आपको ऑफिस में जमा करना होता है, फिर वो रीइंबर्स होता है। तो ये काफी लंबा प्रोसेस होता है। हालांकि ये ठीक है, अगर छोटा अमाउंट रहे 2000 4000 तो वो आप अपनी जेब से दे सकते हो, लेकिन अगर कोई बड़ा अमाउंट रहता है 1 लाख 2 लाख रुपया तो वो पैसा फिर फंस जाता है। तो ये एक बहुत अच्छी फैसिलिटी रहती है कि यहाँ आपको एक भी रुपया नहीं देना है, डायरेक्टली हॉस्पिटल्स को डायरेक्टली एफसीआई ही पेमेंट कर देती है। उसके बाद हर साल आपको बोनस मिलता है। ओवर टाइम अलाउंस के बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। ओवर टाइम अलाउंस डिपेंड करता है कि आप कितना ओवर एक्स्ट्रा ड्यूटी कितना आप कर रहे हो। नॉर्मली लोग 6000 8000 तो मंथली मिल जाता है ओवर टाइम। अगर आप एक्स्ट्रा ओवर टाइम करते हो तो आप इवन 10,000 20,000 तक भी मंथली अर्न कर सकते हो। इसके बाद पेंशन की फैसिलिटी है एंड पेंशन के साथ साथ यहाँ पीएफ की भी फैसिलिटी है। और अगर आप लोन वगैरह लेना चाहो, कार लोन, होम लोन, तो उसकी भी यहाँ फैसिलिटी है। तो सैलरी तो काफी अच्छी है, उसके अलावा बहुत सारे आपको यहाँ BENEFITS भी मिलते हैं। अगर बात करें कि ASSISTANT GRADE 3 के पोस्ट में आपको क्या वर्क करना होता है, तो ये डिपेंड करता है कि आपकी पोस्टिंग कहाँ होती है। यानी कि आपकी पोस्टिंग किसी या तो ऑफिस में हो सकती है या फिर आपकी पोस्टिंग किसी फूड स्टोरेज डिपो में हो सकती है, यानी कि गोडाउन्स में आपकी पोस्टिंग हो सकती है। तो अगर आपकी पोस्टिंग किसी ऑफिस में हो रही है तो वहां मोस्टली आपको डेस्क वर्क करना होगा, यानी कि कंप्यूटर रिलेटेड जो वर्क रहते हैं, M S Word, M S Excel, PowerPoint, उसमें जो भी आप वर्क वगैरह रहता है वो सब आपको करना होगा। इसके अलावा फाइल्स मेंटेन करना, नोट्स वगैरह प्रिपेयर करना या बिल्स मेंटेन करना, ये सब काम आपको रहेगा। मोस्टली आप जो मैनेजर रहेंगे उनके अंडर आप काम करोगे, उनके अंडर वर्क करोगे एंड उनके एज असिस्टेंट आप वर्क करोगे और मैनेजर जो भी आपको वर्क बोलेंगे वो आपको करना होगा। तो यहाँ पे बहुत ज्यादा वर्क प्रेशर नहीं रहता है एंड ड्यूटी टाइमिंग्स भी फिक्स्ड रहती है। तो ऑफिसेज में मोस्टली आपको डेस्क जॉब करना होता है, लेकिन अगर आपकी पोस्टिंग किसी फूड स्टोरेज डिपो यानी कि गोडाउन में होती है तो यहाँ आपको फील्ड वर्क करना होगा। यहाँ आप गोडाउन के इंचार्ज रहोगे या प्रोक्योरमेंट ड्यूटीज के इंचार्ज रहोगे और वर्क आवर्स फिक्स नहीं रहती, यानी कि ड्यूटी आवर्स फिक्स नहीं रहेगी। जब भी लोडिंग या अनलोडिंग हो रही है तो उस समय आपको प्रेजेंट रहना होगा। रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत रहती है, लेकिन हाँ ओवर टाइम अलाउंस बहुत बनता है। अब बात करते हैं ड्यूटी टाइमिंग्स को, तो ये डिपेंड करेगा कि आपकी पोस्टिंग कहाँ होती है। अगर आपकी पोस्टिंग हेडक्वार्टर, जोनल ऑफिस या रीजनल ऑफिस में होती है तो यहाँ पे आपको 9:30 टू 6:30 वर्क करना होगा, यानी कि 9 आवर्स की आपकी ड्यूटी रहेगी। लेकिन 5 डेज ही आपको वर्क करना होता है। मंडे टू फ्राइडे आपकी ऑफिस रहेगी, सैटरडे संडे ऑफ रहता है। अगर किसी भी दिन आप 6:30 से ज्यादा अगर आप रुकते हो किसी भी काम के लिए, ऑफिस के वर्क के लिए, तो आपको ओवर टाइम अलाउंस मिलेगा। और अगर आप किसी छुट्टी वाले दिन अगर आप वर्क करने आते हो तो आपको एक्स्ट्रा कैजुअल लीव मिलेगा। लेकिन अगर आपकी पोस्टिंग किसी डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में होती है तो यहाँ ऑफिस टाइमिंग 10 AM to 5:30 रहती है और 6 डेज की आपकी ऑफिस ड्यूटी रहेगी, यानी कि मंडे टू सैटरडे आपको आना होगा, लेकिन अल्टरनेट सैटरडे ऑफ रहता है एंड संडेज ऑफ रहते हैं।
अगर आप 5:30 के बाद भी अगर आप वर्क करते हो तो आपको ओवर टाइम अलाउंस मिलेगा। और अगर आप किसी छुट्टी वाले दिन यानी कि सैटरडे संडे या फिर कोई हॉलीडे के दिन अगर आप एक्स्ट्रा वर्क करने आते हो तो फिर आपको एक्स्ट्रा कैजुअल लीव मिलेगा। अगर आपकी पोस्टिंग किसी फूड स्टोरेज डिपो में होती है तो यहाँ टाइमिंग रहती है ten A M to five thirty, लेकिन ये कोई फिक्स टाइमिंग नहीं रहती है, यहाँ कोई फिक्स्ड आवर्स ड्यूटी आवर्स नहीं रहते हैं। हो सकता है कि आपको 10 बजे से पहले भी आना पड़े कई बार, या हो सकता है कि रात में आपको साढ़े पाँच के बाद हो सकता है 8-9 बजे तक भी रुकना पड़े, क्योंकि जब भी लोडिंग अनलोडिंग होती है उस समय आपको वहां प्रेजेंट रहना होगा। और इसके लिए आपको एक्स्ट्रा अलाउंसेज भी मिलते हैं, ओवर टाइम अलाउंसेज मिलते हैं। अगर आप किसी छुट्टी वाले दिन भी अगर आप ड्यूटी करने आते हो तो उस दिन भी आपको ओवर टाइम अलाउंस बनेगा, उस दिन का भी ओवर टाइम अलाउंस बनता है। इसके कारण जो डिपो में ड्यूटी करते हैं, गोडाउन्स वगैरह में ड्यूटी करते हैं, उनकी ओवर टाइम अलाउंस जो मंथली रहती है वो टेन थाउजेंड टू ट्वेंटी थाउजेंड बनती है, यानी कि सैलरी के अलावा एक्स्ट्रा आपको टेन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज बन जाता है। और अगर बात करें कि अगर आप छुट्टी वाले दिन आ रहे हैं लेकिन उस दिन लोडिंग अनलोडिंग नहीं चल रही है तो उस दिन का फिर आपको ओवर टाइम अलाउंस नहीं मिलेगा, उस दिन का आपको एक्स्ट्रा कैजुअल लीव मिल जाता है। तो duty timings location wise vary करती है। अब बात करते हैं एफसीआई में ज्वाइनिंग के बाद आपकी PROMOTIONS के क्या स्कोप रहते हैं। तो असिस्टेंट ग्रेड थ्री के पोस्ट में थ्री इयर्स वर्क करने के बाद आपकी PROMOTIONS होगी और आप असिस्टेंट ग्रेड टू बन जाओगे। फिर असिस्टेंट ग्रेड टू के पोस्ट में थ्री इयर्स वर्क करने के बाद आपकी अगेन प्रमोशन होगी और आप असिस्टेंट ग्रेड वन बन जाओगे। इसके बाद आपकी डायरेक्ट प्रमोशन होती है मैनेजर कैटेगरी टू के पोस्ट में और इसके लिए आपको थ्री टू फाइव ईयर्स का समय लगेगा। और मैनेजर के पोस्ट में वर्क करने के बाद at least five to seven years के बाद आपकी प्रमोशन होगी एंड आप फिर असिस्टेंट जनरल मैनेजर बन जाओगे। और हालांकि ये लंबा प्रोसेस है, इसमें टाइम लगता है, लेकिन अगर आप चाहो तो यहाँ डिपार्टमेंटल एग्जाम्स भी होते हैं। अगर आप डिपार्टमेंटल एग्जाम को क्लियर कर लेते हो तो आप डायरेक्टली असिस्टेंट ग्रेड थ्री के पोस्ट से आप मैनेजर बन जाओगे। लेकिन अगर आप कोई डिपार्टमेंटल एग्जाम क्लियर नहीं भी करते हो तो भी आप एजीएम या डीजीएम बन के रिटायर होगे। PROMOTIONS डिपेंड करता है नंबर ऑफ वैकेंसीज के ऊपर एंड आपकी सीनियरिटी के ऊपर, एंड इसी के साथ डिपेंड करेगा कि आपकी पोस्टिंग किस डिपार्टमेंट में है। तो ये थी सारी डिटेल्स एफसीआई के असिस्टेंट ग्रेड थ्री के रिगार्डिंग। इससे जुड़ा अगर आपका कोई सवाल रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लेना। Thank you.